अस्सलाम वालेकुम this is Waleed bin Fareed. Chapter number eight kingdom fungi lecture number eight. हम फंजाई के ग्रुप्स डिस्कस कर रहे थे और हमने तीन ग्रुप डिस्कस कर लिए थे और हम आज चौथा ग्रुप डिस्कस करेंगे जी Deuteromycota. Deuteromycota is also known as imperfect fungi और ये जो ग्रुप है that group is known as heterogeneous group. Heterogeneous group इसको इसलिए बोला जाता है क्योंकि इस ग्रुप के अंदर बहुत सारी वेराइटीज़ हैं। बट मैंने आपको पीछे भी बताया था कि ये वो ग्रुप है जिसके अंदर हमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं मिलती, ठीक है। But that group is closely related with sexual reproductive groups like Ascomycota और इसके कुछ मेंबर जो हैं वो जाइकोमाइकोटा से मिलते हैं, कुछ जो हैं बिसीडोमाइकोटा से मिलते हैं। अच्छा, इनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो नहीं है और ना होती है। अगर इनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मिल जाए या फ्यूचर के अंदर हमें पता लगे कि इनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें दोबारा जो है इनकी ग्रुपिंग करनी पड़ेगी, हमें दोबारा जो है इनके फाइलम बनाने पड़ेंगे, रीअसाइन करने पड़ेगी सारी चीज़ें। और बायोलॉजिस्ट ने क्या किया जी कि डीएनए सीक्वेंस की बेस पे इनको क्लासीफाई किया है कि देखा जाए कि इनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है या नहीं है। आपको पता है कि हर ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर डीएनए होता है, सेल के अंदर डीएनए होता है और इसकी एक ख़ास किस्म की सीक्वेंस होती है, ठीक है। जैसे कि आपको पता है स्पेसिफिक जीन्स होते हैं जो जो आपके स्पेशल करेक्टर को डिटरमाइन करवाते हैं। तो जब इन्होंने डीएनए सीक्वेंस की स्टडी की तो उनसे भी इनको पता लगा कि they does not having any type of sexual reproduction और यहाँ इनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होती है। एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है पैरासेक्सुअलिटी और इस चैप्टर का जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मोस्टली एग्जामिनर इस क्वेश्चन के बारे में पूछ चुका है, व्हाट इज़ पैरासेक्सुअलिटी। हमने पढ़ा जी कि जो Deuteromycota हैं इनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होती, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होती है, but they show genetic recombination, ठीक है। और उस जेनेटिक रिकम्बिनेशन को कहा जाता है पैरासेक्सुअलिटी। होता क्या है, फॉर एग्जांपल ये एक कोई भी हाइफी है और ये ये दूसरा कोई है उसकी हाइफी है और इन हाइफी के अंदर आपको पता है न्यूक्लियस पाया जाता है, ठीक है, जेनेटिक मटेरियल होता है इनके पास या क्रोमोसोम हम कहते हैं। ये क्रोमोसोम इसके पास आ जाएगा, ये वाला क्रोमोसोम इसके पास आ जाएगा, ठीक है, एक्सचेंज हो जाएंगे क्रोमोसोम। और या फिर ये इनकी सबसे पहले साइटोप्लाज्म मिलेगा, हमने पढ़ा है पीछे कि साइटोप्लाज्म की फ्यूजन होगी। साइटोप्लाज्म की फ्यूजन होने के बाद क्या होता है, यहाँ पे न्यूक्लियर फ्यूजन होनी चाहिए, लेकिन इनके अंदर न्यूक्लियर फ्यूजन नहीं होती। ये एक दूसरे के पास अपना जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज करवाते हैं एक ही हाइफी के अंदर। जब ये हाइफी मिल जाती है तो एक हाइफी बन जाती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे किसी किस्म के कोई मियोसिस का प्रोसेस नहीं होता, यहाँ पे किसी किस्म के कोई स्पोर का प्रोसेस नहीं होता। तो इस प्रोसेस को, इस पूरे फिनोमिना को कहा जाता है पैरासेक्सुअलिटी। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होती है, but they show some genetic recombination in which portion of chromosome of two nuclei laying in same hyphae are exchange. Examples की बात करें जी, हाँ इनमें एग्जांपल्स आ जाती हैं Deuteromycota की पेंसिलियम, और Penicillium is also known as blue green moulds भी इनको कहा जाता है। Aspergillus is also known as brown mould, Alternaria, और उसके बाद जी फ्यूसेरियम, हेलमेंथो हेलमेंथोस्पोरियम, ये एग्जांपल्स हैं और ये इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। ऑब्जेक्टिव के लिए यहाँ से एमसीक्यूज आता भी है, ये आप याद रखनी है, आपने इनको रटा लगाना है। ये तो एग्जांपल हमने बहुत सारी पढ़ी हैं, लेकिन इसके अंदर एक स्पेशल केस है, और वो स्पेशल केस जो हम स्टडी करते हैं वो सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर आपकी बुक के अंदर जो डिस्कस किया गया वो पेंसिलियम के बारे में डिस्कस किया गया। पेंसिलियम जो है ये वाइडली सेपरेट होता है और दैट इज़ सेप्रोट्रॉपिक स्पीशीज़ जो आपको डिकिंग फ्रूट्स के ऊपर मिलेगी, जो आपको ब्रेड्स के ऊपर मिलती है, या आपकी डब्बा रोटियां वगैरह जो ख़राब होती हैं, आपके फ्रूट्स वगैरह ख़राब होते हैं, आपके घर में रोटी जो ख़राब होती है, that is due to Penicillium. और इनमें जो हाइफी होते हैं वो हाइफी क्या होते हैं, सेप्टेट होते हैं। पेंसिलियम के अंदर भी जो रिप्रोडक्शन है वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, और वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है आ, एक स्पोर्स के अंदर, स्पोर्स के थ्रू होती है। These spores are known as naked spores, और वो नेकेड स्पोर हैं जी कोनिडिया, और जिस स्ट्रक्चर के ऊपर ये स्पोर प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है, उन स्ट्रक्चर्स को हम क्या कहते हैं, उन स्ट्रक्चर्स को हम कोनिडियोफोर कहते हैं। और ये मोस्टली ब्रांच्ड होते हैं, ब्रांच्ड होते हैं, ठीक है। और ये आपको जिस तरह बुश लाइक अरेंजमेंट नहीं है, इस तरह की बुश लाइक अरेंजमेंट मिलती है आपको। और ये क्या कह देते हैं, that conidia give colour to the mycelial colony. और जैसे भी एक कोई भी फ्रूट है, ठीक है, इस फ्रूट के ऊपर आपको ये नज़र आते हैं और इस तरह सर्कुलर फॉर्म में आपको नज़र आएंगे, छोटे छोटे दांत नज़र आएंगे, सर्कुलर फॉर्म में होते हैं। और इस आल्सो गिव ब्लू कलर, आपको ये माल्टा या कोई सेब इस तरह ख़राब हुआ देखा हुआ होगा। होप सो आपको ये कंसेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर पूछें आप, और चैनल को ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you so much.